नमस्कार, मैं हूं फरहान और SPN9 के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। सब कुछ तो अच्छा चल रहा था कांग्रेस के लिए, फ्रंट फुट पर आ चुकी थी, लगातार अच्छा प्रदर्शन हो रहा था, चाहे वह निकाय चुनाव हो या राज्यों के विधानसभा चुनाव हो, लगातार सब कुछ अच्छा चल रहा था। लेकिन अचानक ही कर्नाटक में एक करारी हार का सामना करना पड़ा कांग्रेस को और भारतीय जनता पार्टी जो लगातार बैकफुट पर चल रही थी, लगातार उसमें आत्मविश्वास की कमी भी देखी जा रही थी, कर्नाटक में एक बड़ी जीत दर्ज करी है उपचुनावों में, जहां 15 सीटों पर चुनाव था, वहीं 15 में से 11 सीटों पर जीत दर्ज करी है कांग्रेस। सिर्फ एक ही सीट पर जीत दर्ज करने में सफलता हासिल कर पाई है। किसका, इसका जिम्मेदार किसको माना जाए, कौन है इसका जिम्मेदार? हमने देखा अभी पिछले दिनों राहुल गांधी को कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में फिर चुना गया है। कहा जा रहा है कि अब फिर से राहुल गांधी कमान संभालेंगे कांग्रेस की और आने वाले चुनावों में वही नेतृत्व करेंगे कांग्रेस का। अभी मौजूदा समय में झारखंड भी पहुंच चुके हैं राहुल गांधी, आज उन्होंने वहां दो रैलियां भी की हैं। लेकिन इससे पहले वह कहाँ थे? कर्नाटक में जब उपचुनाव होने थे, कर्नाटक के उपचुनावों को लेकर वह कर्नाटक क्यों नहीं पहुंचे? क्या आत्मविश्वास इतना बढ़ गया था कि वह ज़्यादा हो गया था, ओवर कॉन्फिडेंस में आ गई थी पार्टी, या राहुल गांधी भी इस आत्मविश्वास की एक चरम स्थिति पर आ गए थे और उन्होंने सोचा कि कांग्रेस को शायद कर्नाटक में जीत मिलनी है और येदियुरप्पा की सरकार गिरेगी और भारतीय जनता पार्टी परास्त होगी। उन्हें निकाय चुनावों को देखकर लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी बैकफुट पर जा चुकी है, अब शायद उन्हें मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है, और उन्होंने हल्के में ले लिया भारतीय जनता पार्टी को। कांग्रेस ने किसी भी प्रकार की मेहनत नहीं करी और राहुल गांधी तो कर्नाटक पहुंचे भी नहीं और वहां कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा। क्या कांग्रेस का अध्यक्ष फिर दोबारा जिस अध्यक्ष पद के लिए राहुल गांधी को चुना जा रहा है, क्या वह जिम्मेदार हैं? क्या जनता उन्हें अध्यक्ष के रूप में अब स्वीकार नहीं करना चाहती है, या फिर राहुल गांधी उस लायक ही नहीं है, वह अध्यक्ष पद संभालने के, नेतृत्व करने के लायक नहीं है? हमने देखा जैसे ही 2019 में कांग्रेस चुनाव हारती है तो राहुल गांधी ने स्वयं ही अपना इस्तीफा फेंक दिया था। उनका इस्तीफा स्वीकार नहीं किया जा रहा था, लेकिन वह इस्तीफा फेंक कर चले गए थे। मजबूरन सोनिया गांधी को कार्यवाहक के रूप में भार संभालना पड़ा, पदभार संभालना पड़ा। लेकिन वाप जैसी ही उनकी वापसी होती है कांग्रेस में, कर्नाटक में करारी हार का सामना करना पड़ता है कांग्रेस को। कौन है इसका जिम्मेदार? क्या राहुल गांधी इसके जिम्मेदार हैं? इस संबंध में आप हमें राय अवश्य दें, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, मेल द्वारा दे सकते हैं। कार्यक्रम पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बताएं कि कांग्रेस की कर्नाटक में हार का जिम्मेदार कौन है। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।